आपके घर में कोई बंडल आया था क्या भयजू तो इँ बंडल के बंडल कहा जाते थे नौटे छप रही थी महंगाई बढ़ रही थी और नौटों के बंडल कही छिप जाते थे ना भी पीछे लगाओ निकालो आ रहा है आपने देखा होगा कौने कौने से नोटों की आलमारी नमबर एक, नोटों की आलमारी नमबर दो, नोटों की आलमारी नमबर तीन, नोटों की आलमारी नमबर चार, नोटों की आलमारी नमबर पांच, नोटों के बैग नमबर एक, नोटों के बैग नमबर दो, नोटों के बैग नमबर तीन, नोटों के बैग नमबर चार, नोटों के बैग नमबर पांच, नोटों के बैग नमबर छे, नोटों के बैग नमबर साथ, नोटों के बैग नमबर आठ, नोटों के बैग नमबर नौ, नोटों के बैग नमबर दस, नोटों के बैग नमबर ग्यारा, नोटों के बैग नमबर होंगे इतने नोट कभी एक साथ देखे हैं क्या? एक एक आलमारी नोट से ठसा ठस भरी है, आम लोगों की आलमारियों में तो आम चीजें होती हैं लेकिन ये कॉंग्रेस पार्टी के संसर्द धीरद साहू से जोड़ी कम्पनी की आलमारिया है जिन में नोट ही नोट भरे हु और नोटों की संख्या इतनी जादा है कि खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट कर दिया है प्रधान मंत्री मोदी ने लिखा है देश्वासियों इन नोटों के धेर को देखें और फिर इनके नेताओं के इमानदारी के भाशनों को सुने जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लोटानी पड़ेगी यही मोधी की गैरंटी है लोग सभा चुनाव शुरू होने के तीन महीने पहले निकले ये लाखों नोट मोधी विरोधी गडवंधन को बहुत मुसीबत में डालने वाले हैं अच्छे अच्छे लोगों के चहरे पर से चमक चली गई पूरा दीन मोधी मोधी कर रहे हैं मोधी मोधी आखिर ये नोट किसके हैं? इतने नोट एकठे कहां से हुए? आखिर इन नोटों पर प्रधान मंत्री को क्यों ट्वीट करना पड़ा? सब आपको बताने वाले हैं लेकिन सबसे पहले आपको कॉंग्रेस के सांसत धीरज साहू की कंपनी के इस कैश लोग के बारे में पूरी जानकारी दे देते हैं ओडिशा में मौजूद डिस्टिलरी समो और उससे जुड़ी संस्थाओं के खिलाफ आएकर विभाग ने तलाशी की है आएकर विभाग को उमीद है कि इस तलाशी अभियान में धाई सौ करोड रोपे कैश मिलने की संभावना है अब तक 200 करोड की नकती जप्त की जा चुकी है अब तक कोई चापे मारी में 40 लाग से ज़ादा नोट बरामद हो चुके है आपके घर में कोई बंडल आया था क्या भाई तो इस बंडल के बंडल कहां जाते थे नोटे छप रही थी, महंगाई बढ़ रही थी अब नोटों के बंडल कहीं चिप जाते थे आभी पीछे लगाओ निकालो आ रहा है, आपने देखा होगा कोने कोने से आयकर विभाग ने ओडिशा, जार्खन और पश्यम मंगाल में चापे मारी की है इसके अलाबा कॉंग्रेस सांसत, धीरज, साहू के ठिकानों पर भी छापे मारी और तलाशी जारी है नोटों की संख्या इतनी जादा है कि नोट गिनने के लिए आयकर विभाग की मशीने कम पड़ गई है च्छे दिसंबर यानि बुधवार से नोटों की गिननती शुरू होई थी और अभी तक नोटों की गिननती लगातार जारी है अभी भी नोटों की गिननती पूरी नहीं हो पाई है आएकर विभाग को उम्मीद है कि अभी दो दिन और नोटों की गिनिती चलने वाली है नोटों के इन बैक्स और नोटों से ठसा ठस भरी इन आलमारियों के कैश को गिनने के लिए नोट गिनने वाली 36 मशीने लगाई गई है रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कॉंग्रेस सांसद के इस कैश लोग पर पहले ट्वीट किया और उसकी बाद बीजेपी की तरफ से एक प्रेस कॉंफरेंस भी आयोजित की गई जिसमें ये बताया गया कि इस कैश लोग के पीछे कॉंग्रेस का करप्शन है इस पर आई-टी रेड हुई है जो की तीन प्रदेशों में जाद्वर्ण में ओडिसा में और परचिन मंगार के दस ठीकानों पर दो दिल तक चली जो तक के सामने आये हैं ये बड़े जी चिंदा जिनक हैं ऐसी नौ अलमारिया है जिसमें करीब सौ करोर रुपाई की दगती मिली है कैश की आलमारियां और बैग धीरज साहू की कंपनी के थमाम ठिकानों से मिल रहे हैं आलमारियों में छिपाई गई 200 करोड रुपे की नगदी तो सिर्फ बलंगीर जिले में डिस्टिलरी समू के एक परिसर से बरामत की गई है जिसमें करीब 50 करोड के नोट ओडिशा के संबलपोर और सुन्दरगाड साथ ही जारखंड के बोकारो और राची से मिल रहे हैं धीरत साहू की एक नहीं कई कंपनिया हैं लेकिन सबसे जादा नोट ओडिशा में बौध डिस्टिलरी प्राइवेट लिमिटेड के ठेकानों से बरामत हुआ है इसके अलाबा आएकर विभाग ने धीरत साहू की बलदेव साहू इंफरा प्राइवेट लिमिटेड, क्वालिटी बौटलर्स प्राइवेट लिमिटेड और बेवरजेज प्राइवेट लिमिटेड पर भी छापे मारे हैं सवाल ये उठता है कि आखिर इतना काला धन कॉंग्रिस सांसत के पास आया कहां से? क्या इतना पैसा शराब के व्यापार की टेक्स चोरी से इकठा किया गया है? दरसल धीरज साहू की कमपनी क्वालिटी बौटलर्स प्राइवेट लिमिटेड में विदेशी शराब की बौटलिंग होती है इन में से कई कमपनियों में धीरज प्रसाद साहू भी डेरक्टर है बीजेपी इसलिए इस चापे मारी और नोटों की बरामत्गी को मुद्दा बना रही है क्योंकि धीरज साहू तीन बार कॉंग्रेस की तरब से सांसत चुने गए है इसके अलाबा राखुल गांधी की भारत जोडो यात्रा में भी राखुल गांधी के साथ धीरज साहू नजर आये थे राजस्थान के चुनाओं में बीजेपी ने गहलोत की लाल डायरी को सबसे बड़ा मुद्दा बनाया था कॉंग्रेस पार्टी चुनाओ हार गई है और बीजेपी से सवाल पूछ रही है कि बीजेपी दिखाए कि आखिर वो लाल डायरी है कहां लेकिन लाल डायरी से पहले तो टीवी और मुबाइल की स्क्रीन पर कॉंग्रेस संसत का कैस्ट लोक नजर आ रहा है ये तस्वीरे मुबाइल पर वारल हो रही है और अखबारों में छप रही है साल दो हजार चुबीस के चुनाओ में इन तस्वीरों पर कॉंग्रेस पार्टी के लिए जवाब देना मुश्किल होगा